नमस्कार, स्वागत है आपका एबीपी लाइव में। इस वक्त मौजूद हूं मैं अलीगढ़ में। भारतीय किसान यूनियन टिकैत गुट के द्वारा लगातार किसानों से समर्थन जुटाया जा रहा है। किसान यूनियन के द्वारा लगातार बड़े प्रदर्शन की चेतावनी प्रशासन को दी गई थी। अब कल तेरह तारीख है, जिसको लेकर किसान यूनियन के पदाधिकारी क्या कुछ कहते हैं, किस तरह की तैयारी है। किसानों की मांग लंबे समय से पूरी नहीं की गई, जिसके चलते किसानों में आक्रोश व्याप्त नजर आ रहा है। किसानों का साफ तौर पर कहना है, अगर उनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया तो उनके द्वारा बड़े स्तर पर प्रदर्शन किए जाएंगे। सोलह तारीख से पहले तेरह तारीख आएगी, यानी कि कल तेरह तारीख है, जिसको लेकर किसान यूनियन के पदाधिकारियों क्या कुछ कहना उनसे जान लेते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रामवतार यादव है, मैं भारतीय किसान यूनियन टिकैत से प्रदेश उपाध्यक्ष हूँ। देखिए, तेरह तारीख का जो हमारा वो है, उसके लिए हमारे शीर्ष नेतृत्व अभी आदेश हमें मिलेगा, उसके बारे में बताएंगे। सबसे पहले हम लोग सोलह तारीख को, जो हमारा सोलह तारीख का जो किसानों का जो एजेंडा है, वो सोलह तारीख पर हम भारत बंद का आह्वान है, हमारे लिए आदेश है राष्ट्रीय नेतृत्व का। तो सोलह तारीख को हम पूरी तरह से भारत बंद करेंगे। हमारे जहाँ जहाँ हमारे किसान जो, अ, किसान हैं, पूरा भारत बंद होगा। और के भारत बंद के साथ साथ पूरा आवागमन जो होगा, शहर से ले गांव से लेकर के शहर तक कोई घर से नहीं निकलेगा। नहीं पशुओं के लिए दूध, दूध जो पशुओं से दूध काढ़ा जाता है वो बाजार मार्केट नहीं आएगा, कोई अनाज बेचने नहीं जाएगा। पहले भारत बंद सोलह तारीख का आह्वान हमें आदेश मिला है।
भारत बंद का आह्वान का आदेश आपको मिला है, तो किस तरीके के लगातार समर्थन जुटाए जा रहे हैं, किन किन संगठनों से आपकी बातचीत चल रही है, क्या कोई पार्टी भी उसमें सम्मिलित है या फिर नहीं, या फिर सिर्फ किसान, व्यापारी, कौन कौन से ऐसे लोग हैं जिनका आपको समर्थन मिल रहा है, क्या तैयारियां हैं?
देखिए, राजनीतिक पार्टी की हम लोग बात नहीं करेंगे। हम हमारे संयुक्त किसान मोर्चा के बैनर तले पूरा हमारे संयुक्त किसान मोर्चा हमारे साथ है और उसी संयुक्त किसान मोर्चा के आधार पर ही हम लोग जो है हमें ये भारत बंद का आह्वान है और उसी के साथ साथ जो है हमें जो आदेश मिलेगा भारत बंद का, उसी काम हम उसी के लिए हम काम करेंगे।
अध्यक्ष जी, ये बताइए, भारत बंद कर रहे हैं, क्या वो ऐसी चीज़ें हैं लंबे समय से आपकी मांगें पूरी नहीं हो पा रही, क्या वो वजह रही हैं? मौजूदा सरकार लगातार कहती थी किसानों के हक की बात की जाएगी, किसानों को न्याय दिलाया जाएगा, एमएसपी है, तमाम तरह की वो बातें थी, किसानों को पूरी करने के वादे किए थे, लेकिन ऐसा क्या कुछ चल रहा है जो भारत बंद की बातें कही जा रही हैं? क्यों किसान आक्रोशित है, क्या वो वजह है?
देखिए देखिए, सरकार जो है ये जुमलेबाजी, ये झूठी सरकार है। ये जो है सरकार कहती कुछ है और करती कुछ है। इसीलिए इस सरकार का भरोसा, किसानों का भरोसा सरकार से उठ गया है। किसान पूरी तरह से संभल चुका है। किसी तरह सरकार का, सरकार के साथ में किसी तरह किसान नहीं खड़ा और इसीलिए सरकार ये भारत बंद का आह्वान कर रहा है, भारत बंद कर रहा है। ये तो जो ये जो जो घोषणा जो करते हैं माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी, इनका मैं स्वागत भी करता हूँ। ये झूठी घोषणाएं करते हैं, अपने घोषणा पत्र में जो कहते हैं वो करते भी नहीं हैं और इन्होंने कहा है वो किया भी नहीं है। एमएसपी पर इन्होंने कहा था कि हम लोग जो है कानून जो है अपना वापस ले रहे, समर्थन मूल्य आपको मिलेगा। बताइए कहाँ इन्होंने समर्थन मूल्य दे दिया, कहाँ दे दिया समर्थन मूल्य, बताइए। तो इसलिए ये जो मोदी जी जो करते हैं, ये राजनीति जो वोटों की राजनीति, वोटों के पीछे कभी कह देते हैं कि हमने भारत रत्न दे दिया चौधरी चरण सिंह जी के लिए। किसानों के नेता थे, वो तो देवता थे, अब देवता से उन्हें भारत रत्न दे दिया, इसलिए मैं उनका भारत सरकार का शुक्रिया अदा करूंगा। चलिए उन्होंने दे तो दिया।
ये बताइए, किसानों के मसीहा को भारत रत्न दे दिया, चुनाव नज़दीक है, 2024 की जो सरगर्मियां हैं चुनाव की वो नज़दीक ही हैं, लेकिन चुनाव से पहले ही भारत रत्न दिया गया, क्या कहेंगे इसको लेकर?
देखिए, भारत रत्न जो दिया, मैं उनका स्वागत करता हूँ, फिर भी भारत सरकार का स्वागत करता हूँ, मगर उस चीज़ के लिए कैसे भूल जाएं जो तेरह महीना गाजीपुर बॉर्डर पर सात सौ से अधिक किसानों की जो हत्या करी थी, उन्हें शहीद का दर्जा दिया जाना चाहिए। ये मोदी क्यों नहीं दे, मोदी जी क्यों नहीं दे पाते? इसके लिए भी उन्हें देना चाहिए। उसके लिए कैसे भूल जाएं? महिला पहलवानों का अपमान जो किया था उसके लिए कैसे भूल जाएं ये किसान?
किसानों के बलिदान की आप बात कर रहे हैं, महिला रेसलरों की आप बात कर रहे हैं, जयंत चौधरी भी पहले कहा करते थे कि मैं चवन्नी नहीं हूँ जो पलट जाऊँगा, अब वो ये बोल रहे हैं कि भाजपा से मैं मना कैसे करूँ, तो क्या क्या स्टैंड रहेगा आपका? अगर जब जयंत चौधरी इस बात को कह सकते हैं, क्या कुछ ऐसा नहीं हो सकता आगे चलकर आप भी ये कहें कि मना कैसे करूं?
देखिए, मैं किसान किसान संगठन से हूँ, उनकी पार्टी जयंत चौधरी की पार्टी राष्ट्रीय लोकदल पार्टी है, वो अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो कुछ भी कह सकते हैं, इस पर मैं कुछ नहीं कहूँगा।
क्या मानेंगे लगातार चुनाव के बाद जो है किस तरीके के समीकरण रहेंगे किसानों के, किसको सपोर्ट करेंगे किसान?
देखिए, किसान सुरक्षित है, किसान तो स्वतंत्र है, किसी वोट कर दे।
जैसे आ, जैसे आपने कहा है मौजूदा पार्टी आपका लगातार जो किसानों की मांगों को पूरा नहीं कर रही है, तो किसानों में आक्रोश तो है, तो क्या मानेंगे?
पूरा आक्रोश है, जो किसान के हित की बात करेगा वही देश पर राज करेगा।
कौन कौन कौन?
नहीं, इसके लिए तो हम क्या, किसान की हक की बात जो करेगा, अब कुछ किसान स्वतंत्र है, किसान है जो अच्छा लगेगा उसे वोट दे देगा, इन्हें अच्छा लगेगा ये उन्हें वोट दे, मुझे अच्छा लगेगा मैं उन्हें वोट दे दूंगा।
कुछ महिला पदाधिकारी भी मेरे साथ मौजूद हैं, हम उनसे जानेंगे क्या कुछ कहना है। 2024 के चुनाव नज़दीक हैं, क्या कहेंगी?
कुछ नहीं, बस यही कि सोलह तारीख को भारत बंद रहेगा एमएसपी को लेकर।
महिलाएं भी शामिल रहेंगी?
जी, क्यों नहीं रहेंगी।
महिला पदाधिकारी भी 16 फरवरी को जो प्रदर्शन होने वाला है वो साथ रहेंगी। महिलाओं का साफ तौर पर कहना है वो भी कंधे से कंधा मिलाकर किसानों के प्रदर्शन में अपनी सहभागिता निभाएंगी। और भी कुछ पदाधिकारी मेरे साथ मौजूद, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम प्रेमपाल सिंह है।
क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहता हूँ कि किसान एक ऐसी स्थिति में आ चुका है कि अपने बढ़िया स्कूल में बच्चों को नहीं पढ़ा सकता है, सही इलाज नहीं करा सकता है। किसान के पास इतनी मजबूरी और गरीबी है, सरकार क्यों नहीं देखती है किसान की तरफ?
हम सरकार से ये कहते हैं, बहुत दिन से कहते चले आ रहे हैं, हर सरकार में कहते हैं कि किसानों की तरफ देखिए, लेकिन सरकार किसानों की तरफ देखती नहीं है। और हम सोलह तारीख को भारत बंद करेंगे और हमारे प्रदेश के, देश के सभी किसान वहाँ जा कर के भारत बंद करेंगे।
कहाँ जाएंगे?
नहीं, हम हर बाजार में भी जाएंगे, गांव में भी जाएंगे और कहेंगे कि भारत बंद है और भारत बंद करेंगे हम, और हमारे गांव की दुकान वगैरह हैं, जो भी कोई काम है उसको नहीं करेंगे।
तेरह तारीख को कैसा रहेगा?
तेरह तारीख को हमारे बताएंगे, अध्यक्ष जी बताएंगे तब बताएंगे आप।
ऊपर से अभी आदेश नहीं मिला है, ऐसा इन पदाधिकारियों का कहना है। तेरह फरवरी को क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल सोलह फरवरी को भारत बंद का आह्वान किसान यूनियन भारतीय टिकैत गुट के द्वारा किया गया है। अब देखना ही होगा आगामी समय में किसानों के द्वारा 2024 में किस तरह की भूमिका निभाई जाएगी। एबीपी लाइव से खालिक अंसारी, अलीगढ़।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।